दोस्तों, अभी मैं आपसे मात्र 20 मिनट का समय मांग रहा हूँ। आप मात्र 20 मिनट मुझे दीजिए और इन 20 मिनट में वेब एप्लीकेशंस एंड Security पूरे चैप्टर को हम कंप्लीटली डिस्कस करेंगे। अगर आपके पास बुक्स नहीं है, आपके पास नोट्स नहीं है और आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, फिर भी दोस्तों अगर आप इस वीडियो को कंप्लीटली देख लेते हैं तो आपका यह चैप्टर पूरे तरह से कंप्लीट हो जाएगा और ईच एंड एवरी क्वेश्चन आपका इस चैप्टर से बन जाएगा। ये वीडियो बनाने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ा। सुबह से मैं इसका कंटेंट प्रिपेयर कर रहा हूँ, बेस्ट से बेस्ट देने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि कम समय में आप कर सके। तो अगर वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों एक बार लाइक कर दीजिएगा, कमेंट जरूर करिएगा कि मेरे जो मेहनत है वो आप लोगों को कितना इसमें बेनिफिट होता है। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो unit number four web applications and Security है, ये आपको class tenth IT code 402 में पढ़ना है, जो कि सब्जेक्ट स्पेसिफिक स्किल्स में आता है। चलिए अब हम वीडियो को दोस्तों स्टार्ट करते हैं, सारे टॉपिक्स को वन बाय वन डिस्कस करेंगे बिल्कुल डिटेल्स में। यहाँ पे सबसे पहला सेशन आपका दिया गया है वर्किंग विथ एक्सेसिबिलिटी ऑप्शंस। अब यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी ऑप्शंस क्या होता है, तो देखिए जब आप कंप्यूटर को चलाते हैं तो कंप्यूटर चलाते वक्त मान के चलिए कोई नॉर्मल पर्सन है तो उसको सारे फैसिलिटीज़ मिल रहे हैं, वो कीबोर्ड यूज़ कर सकता है, माउस यूज़ कर सकता है, स्क्रीन को यूज़ कर सकता है। लेकिन मान के चलिए कि कोई फिजिकली डैमेज्ड है या फिर कोई दिव्यांग है जिनको देखने में प्रॉब्लम है, सुनने में प्रॉब्लम है, किसी तरह का प्रॉब्लम है, तो क्या वो कंप्यूटर को प्रॉपरली चला सकता है? तो वो भी चला सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ अलग से फैसिलिटीज़ दिया गया, कुछ अलग से कीज़ दिया गया है, ठीक है। उसे ही हम कहते हैं एक्सेसिबिलिटी ऑप्शंस। कुछ ऐसे ऑप्शंस दिए गए जिससे कि कोई भी व्यक्ति अच्छे से कंप्यूटर को चला सकता है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो एक्सेसिबिलिटी का मतलब क्या होता है, एक यूज़र फ्रेंडलीनेस कंप्यूटर सिस्टम बनाया गया है जिसमें कि किसी तरह का डिसेबिलिटी हो, किसी तरह का प्रॉब्लम हो, फिर भी वो कंप्यूटर को अच्छे से चला सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर है कि एक्सेसिबिलिटी ऑप्शंस में अब आपको क्या-क्या एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन मिलते हैं और कैसे हम लोग लॉन्च करेंगे। बेसिकली ये क्वेश्चन तो बोर्ड में नहीं आता, लेकिन फिर भी आप देख लीजिए कि किस तरह से लॉन्च करते हैं। तो विंडोज़ एक्सपी में जाएंगे, वहाँ पर स्टार्ट मेन्यू में जाएंगे, स्टार्ट में जाएंगे कंट्रोल पैनल और एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका खुल जाएगा एक्सेसिबिलिटी ऑप्शंस, ठीक है। नेक्स्ट अब हमें जानना होगा कि यहाँ पर क्या-क्या फैसिलिटीज़ मिलते हैं। तो सबसे पहले तो आपको कीबोर्ड का टैब मिलता है, यानी कि कीबोर्ड के टैब में टोटल आपको तीन टैब्स मिल रहे हैं। सबसे पहला हो गया स्टिकी कीज़। स्टिकी कीज़ क्या होता है? स्टिकी कीज़ एक तरह से आपका सिस्टम है जिसमें कि जो मॉडिफायर कीज़ होते हैं, जैसे कंट्रोल हो गया, शिफ्ट हो गया, ये सारे कीज़ को हम लॉक कर सकते हैं। यानी कि एक बार हम सी टी आर एल जो कंट्रोल कीज़ को प्रेस कर दिए, लॉक कर दिए, तो अब हमको दोबारा उसको क्लिक करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, वो ऑटोमेटिकली लॉक्ड पोजीशन पे है। तो स्टिकी कीज़ का ये काम होता है। फिल्टर कीज़ का काम क्या होता है, ये आपके कीबोर्ड में जैसे कि आप टाइपिंग करते हैं तो टाइपिंग करते वक्त क्या होता है कि किसी को मान के चलिए किसी को कुछ बीमारी है हाथ में, जैसे जिसका हाथ कांपता है तो continuously D D D D press कर रहा है, फिर ई प्रेस कर रहा है, तो कुछ क्या हो रहा है, मिस्टेक्स हो रहा है। तो कंटिन्यूसली जो रिपीटेड की स्ट्रोक्स है उसको कम करने के लिए, उसको हटाने के लिए फिल्टर कीज़ का यूज़ करेंगे। Next toggle keys. Toggle keys क्या होता है, ये आपका एक फंक्शन है जिसमें कि हम लोग अलग-अलग फंक्शन को हम लोग स्विच कर सकते हैं। मतलब कि कोई दो काम कर रहे हैं तो टूगल की से हम कभी इस फंक्शन में आ सकते हैं, कभी ये फंक्शन में आ सकते हैं। तो बेसिकली ये तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे डिस्प्ले टैब मिलता है। डिस्प्ले टैब में क्या है, हाई कॉन्ट्रास्ट। हाई कॉन्ट्रास्ट में क्या होता है कि यहाँ पे हम जो कैरेक्टर का साइज है, फॉन्ट है, बैकग्राउंड है, उसको चेंज कर सकते हैं। तो मान के चलिए किसी को देखने में प्रॉब्लम है तो वो क्या करेगा, साइज को बड़ा कर लेगा, फॉन्ट का कलर चेंज कर लेगा, बैकग्राउंड को, को चेंज कर लेगा, जिससे कि वो इजीली देख सकता है। नेक्स्ट कर्सर का ऑप्शन मिलता है। कर्सर का ऑप्शन में क्या है कि यहाँ पे कर्सर का जो ब्लिंक करता है, मान जो कर्सर होता है वो ब्लिंक करता है, तो उस ब्लिंक का हम रेट तय कर सकते हैं कि कितना स्पीड ब्लिंक करेगा, उसका साइज क्या होगा। तो ये सब जैसे कि देखने में जिसको प्रॉब्लम होता है वो लोग इसका यूज़ कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको साउंड टैब के बारे में जानना है। साउंड टैब क्या होता है कि यहाँ पर दो चीज़ मिलते हैं आपको। पहला हो गया शो साउंड। शो साउंड देखिए नाम से ही लग रहा है, साउंड को शो करो यानी कि दिखाओ। दिखाओ तो यहाँ पे होगा नहीं, यहाँ पर हम क्या जानेंगे, साउंड को हमको सुनना है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि किसी भी एप्लीकेशन को इंफॉर्मेशन वो क्या करता है, साउंड से देता है। यानी कि जैसे कि आपका टेक्स्ट लिखा हुआ है पीडीएफ में, तो वो क्या करेगा, पीडीएफ के टेक्स्ट को पढ़ देगा। तो ये क्या हो रहा है, शो साउंड फीचर है। शो साउंड फीचर में क्या हो रहा है, सारे टेक्स्ट को वो पढ़ पढ़ के आपको बताएगा कि क्या क्या यहाँ पे चल रहा है। नेक्स्ट साउंड सेंट्री आता है। साउंड सेंट्री में क्या होता है, विजुअल वार्निंग्स आता है, जैसे कि टाइटल बार, फ्लैशिंग बॉर्डर, और यहाँ तक कि जैसे कि आप टाइटल बार में आप कर्सर को लेके गए, ठीक है, तो वहाँ पे क्या करेगा, वो आपको वार्निंग देगा साउंड से कि यहाँ पर इस जगह पर ये आपका कर्सर आया है। तो ये बेसिकली किसके लिए है, जिसको देखने में प्रॉब्लम है वो यहाँ पर ये वाला फैसिलिटी को यूज़ कर सकता है। Next mouse tab. Mouse tab में क्या होता है, सबसे पहले तो माउस के कीज आते हैं। जैसे कि माउस की ऑप्शन क्या है कि ये जो आपका नंबर पैड बना हुआ है one two three four five six seven eight nine, ये कीबोर्ड पे बना हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इसको माउस की तरह ट्रीट करेंगे। एट को ये एरो हो जाएगा, टू आपका नीचे वाला एरो हो जाएगा, सिक्स इधर का एरो, फोर आपका इधर का एरो हो जाएगा। तो ये बेसिकली माउस की तरह इसको हम ट्रीट कर सकते हैं माउस की ऑप्शन से। Next general general tab. General tab में क्या होता है, सीरियल कीज आते हैं। सीरियल कीज में जैसे कि देखिए आपने देखा होगा स्टीफन हॉकिंस को, वे पूरे हाथ पैर कहीं से काम नहीं कर सकते थे, लेकिन जो उनके गाल का जो स्किन है वो स्किन से वे क्या करते थे, वो सेंस करते थे किसी चीज़ को। तो उसी तरह से यहाँ पे कोई डिवाइस है, जैसे सिप हो गया, पफ हो गया, ये डिवाइस को हम लोग लगा सकते हैं और वो उस टच को सेंस करके वहाँ पर सीरियल कीज़ की मदद से बताएगा कि क्या-क्या अभी हो रहा है। जैसे मान के चलिए यहाँ पे A B C D E ऐसे सीरियल चल रहा है, आपका गाल का स्किन क्या हुआ, सी को टच किया, इसका मतलब यहाँ भी सी लिखे, फिर वापस जाएगा, फिर आपने डी को टच किया तो इसका मतलब हो गया सी डी, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे सारी चीज़ें काम करती है। नेक्स्ट सेशन में आपको पढ़ना है नेटवर्किंग। नेक्स्ट सेशन में आपको क्या पढ़ना है, नेटवर्किंग फंडामेंटल्स, ठीक है। अब आपका बेसिक टॉपिक शुरू हो जा रहा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से बस आपको सुनना है, चैप्टर आपका बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। नेटवर्किंग में देखिए क्या है, सबसे पहले तो क्या होता है, a computer network is a collection of computers and other hardware components interconnected by communication channels. अब देखिए बहुत सारे कंप्यूटर को हम क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं, इंटरकनेक्ट करते हैं। तो ये सारे कंप्यूटर को जब हम कनेक्ट करते हैं, इसका हार्डवेयर को, सॉफ्टवेयर को, इसे ही कहते हैं नेटवर्किंग, ठीक है, इसे कहते हैं नेटवर्क। नेक्स्ट यहाँ पे जब हम नेटवर्किंग करते हैं तो बेसिकली दो तरीके से हम लोग नेटवर्किंग कर सकते हैं, मतलब कि कंप्यूटर को कनेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहला होता है पीयर टू पीयर, दूसरा client server. Peer to peer में क्या होता है कि यहाँ पर सारे कंप्यूटर्स, मान के चलिए बहुत सारे कंप्यूटर आपके पास है, सारे कंप्यूटर एक दूसरे से लिंक किए हुए, इसको बोलते हैं peer to peer. Client server में क्या होता है, एक बनता है सर्वर, सब, बाकी सब क्या होते हैं क्लाइंट, मतलब एक जगह पे डेटा स्टोर किया हुआ है, बाकी सब उसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिखाए हैं, यहाँ पे देखिए क्लाइंट सर्वर में क्या हो रहा है, ये जो बीच वाला कंप्यूटर ये क्या है, सर्वर है, इसके पास सारा डेटा है, बाकी सब उसको यूज़ कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर पीयर टू पीयर में क्या हो रहा है, सारे कंप्यूटर एक दूसरे से लिंक किए हुए, सब एक दूसरे से कनेक्टेड किए हुए, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गया, पीयर टू पीयर में कनेक्टेड रहते सारे कंप्यूटर्स, क्लाइंट सर्वर में एक सर्वर बाकी सब क्लाइंट होता है। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क। अब नेटवर्क के टाइप्स कितने होते हैं, सबसे पहले LAN, MAN, WAN, PAN. Basically ये चार को आपको पढ़ना है, ध्यान से समझिएगा। लैन का मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्क। ये बेसिकली स्मॉल एरिया जैसे कि बिल्डिंग हो गया, ऑफिस हो गया, स्कूल हो गया, यहाँ तक के लिए ये यूज होता है। नेक्स्ट पैन होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क, जो कि बेसिकली एक इंडिविजुअल के लिए होता है। जैसे पर्सनल, नाम से ही लग रहा है पर्सनल एरिया, हम अपने रूम में एक नेटवर्क को स्टैब्लिश किए जिसमें मात्र 10 मीटर का मिलता है ऑप्शन। जैसे कि हम एक रूम है, उसमें कंप्यूटर है, मेरे पास लैपटॉप है और मेरे पास मान के चलिए प्रिंटर है, स्कैनर है, सबको हम कनेक्ट कर दिए, तो ये क्या हो गया, मेरा पर्सनल एरिया नेटवर्क हो गया। तो पैन हो गया बस अपने रूम के लिए समझ लीजिए, लैन हो गया स्कूल ऑफिस बिल्डिंग के लिए, मैन होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ये एक लार्ज ज्योग्राफिकल एरिया को कनेक्ट करता है, ठीक है। जैसे कि मान के चलिए पूरा आपका एक शहर को, एक सिटी को कनेक्ट करना है, एक आपका स्टेट को कनेक्ट करना है, तो क्या करेंगे हम, मैन का यूज़ करेंगे, ठीक है। वैन क्या होता है, वाइड एरिया नेटवर्क, ये उससे भी ज़्यादा बड़ा होता है। जैसे कि अलग-अलग स्टेट को कनेक्ट करना होगा या कंट्रीज़ को, अब इंडिया और यूएसए को कनेक्ट करना होगा तो हम क्या करेंगे, वाइड एरिया नेटवर्क। बात समझ में आ गया। लैन हो गया छोटे एरिया के लिए, पैन एकदम घर के लिए, मैन हो गया ये आपका अलग-अलग ये सिटीज़ को जोड़ने के लिए, वैन हो गया स्टेट्स और कंट्रीज़ को। फुल फॉर्म याद रखिएगा, एक क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए इंटरनेट के बारे में जानेंगे। भाई इंटरनेट क्या होता है, तो इंटरनेट एक global system of interconnected computers है, जहाँ पे इंटरनेट प्रोटोकॉल जो that uses the standard internet protocol suite to serve billions of user world wide. देखिए इंटरनेट क्या है, एक ऐसा ग्लोबल सिस्टम है जिसमें जैसे मान के चलिए दुनिया के सारे कंप्यूटर्स इंटरकनेक्टेड है। भाई कनेक्शन किस किस तरह से हो सकता है, लैन वैन मैन ऐसे कनेक्शन हो सकता है। तो जब कनेक्टेड कर देंगे तो उसे कहेंगे इंटरनेट। जब सारे कंप्यूटर को कनेक्ट करेंगे उसे क्या कहेंगे, इंटरनेट कनेक्शन को, ठीक है। अब इंटरनेट पे सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। जैसे मेरा वेबसाइट का नाम है W W W dot crack my C B S E dot com, ठीक है। अब यहाँ पे डब्ल्यू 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 क्या है, तो ये डब्ल्यू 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 का मतलब होता है world wide web. World wide web, web का मतलब क्या हो गया, इंटरलिंक्ड हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को हम एक्सेस कर सकते हैं via internet with a web browser. देखिए बहुत अच्छे कंसेप्ट है, ध्यान से समझिएगा। जैसे मान चलिए W W W dot crack my C B S E dot com है, तो ये जो उसमें हम जो भी डेटा लिखते हैं, जैसे I T code का हम कुछ लिख दिए, कुछ हिंदी का डेटा लिखिए, कुछ मैथ का डेटा लिखे, सारे डेटा को हम कहीं पे लिख रहे हैं, कुछ पेज बन रहा है वेब पेज, और इस वेब पेज को जब हम लोग स्टोर करते हैं तो उसको जहाँ से एक्सेस करेंगे उसे कहेंगे वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है, जहाँ से हम सारे डेटा को एक्सेस करेंगे। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। अब क्या हो गया एडवांटेजेस ऑफ इंटरनेट। भाई इससे आसान तो क्वेश्चन हो नहीं सकता है, इजीली लिख सकते हैं आप। क्या क्या होगा, यहाँ पे कम्युनिकेशन फोरम होता है, सोशल एलिनेशन होता है, साइबर क्राइम से आप बच सकते हैं, मतलब यहाँ पे जो इंटरनेट होता है वहाँ पर आपको साइबर क्राइम भी होता है, लेकिन आप उससे बच सकते हैं। और कुछ कुछ एडवांटेजेस देखिएगा यहाँ पे, इसको आप एडवांटेज में मत लिखिएगा। इंटरनेट एडिक्शन, एक सेकेंड, यहाँ पर एक यहाँ से देखिएगा, ये आपका इंटरनेट के बारे में एडवांटेजेस, और इसमें एक चीज़ और ऐड कर लीजिए, ये डिसएडवांटेजेस भी बताना है, ठीक है, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। तो यहाँ पर सबसे पहले एडवांटेज यहाँ से यहाँ तक दिया गया है और डिसएडवांटेज आपका ये है, ये जो पोर्शन दिया गया है ये आपका डिसएडवांटेज दिया गया, ठीक है। यहाँ बात समझ में आ रहा है। एडवांटेज क्या क्या है, कम्युनिकेशन फोरम, कम्युनिकेट कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, इंटरटेनमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन कोर्स ले सकते हैं, ये सारा हो गया आपका एडवांटेजेस में। और भी बहुत सारे एडवांटेजेस होता है, जैसे कि आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, इस तरह के सारी चीज़ों को लिख सकते हैं।
डिसएडवांटेज क्या होता है? सोशल एलियनेशन होता है। सामाजिक तौर पर, यानी कि समाज में जैसे कि आप जो सोशली लाइफ जीते हैं उसमें देखे होंगे कि लोग किसी के घर में जाते हैं लेकिन एक दूसरे से बात नहीं कर रहे, बल्कि मोबाइल पे बिजी है। तो क्या हो रहा है, सोशल लाइफ में वे दूर हो रहे हैं। बल्कि इंटरनेट पे तो लोगों को लगता है कि मेरे दस हज़ार फ्रेंड है, लेकिन जब सामने में बात करेंगे तो वहाँ पे एक भी फ्रेंड नहीं दिखते। तो सोशल एलिनेशन हो रहा है, साइबर क्राइम बढ़ रहा है और इंटरनेट एडिक्शन भी हो रहा है। तो ये हो जाएगा डिसएडवांटेज। तो यहाँ पे बात समझ में आ गया कि यहाँ से यहाँ तक ये टोटल आपका तीन हो जाएगा डिसएडवांटेज और ये आपका एडवांटेज, ठीक है। इस डिसएडवांटेज दोनों पूछा जा रहा था तो दोनों को यहाँ पे लिख दिए। आगे नेक्स्ट हम लोग आते हैं कि इंटरनेट को हम लोग एक्सेस कैसे करेंगे। तो इंटरनेट एक्सेस करने के लिए हमारे पास इंटरनेट का कनेक्शन होना चाहिए, ठीक है। इंटरनेट का कनेक्शन कौन देता है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर देता है। इंटरनेट का कनेक्शन कौन देगा? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। भाई कोई तो इंटरनेट देने वाला हमको होना चाहिए, तो जो आदमी इंटरनेट देगा उसे कहेंगे हम इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। आईएसपी, इसका फुल फॉर्म भी याद हो गया आपको। अब ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो हम लोगों को, जैसे कि कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए हमको एक साधन देता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक मॉडेम से या तो वायर, दोनों तरीके से हम इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आईएसपी समझ में आया कौन हमें इंटरनेट देता है। जैसे मान के चलिए एयरटेल हो गया, जियो हो गया, आपका बीएसएनएल हो गया, ये सब क्या है, आपको इंटरनेट देता है, तो इसे कहेंगे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। मॉडेम क्या होता है? मॉडेम का फुल फॉर्म पहले जान लीजिए, मॉड्यूलेटर एंड डी मॉड्यूलेटर। मॉडेम का हो गया मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर, ठीक है, उससे मॉडेम बना है। अब क्या होता है मॉड्यूलेटर में, सबसे पहले तो क्या होता है, जैसे कि आपके स्क्रीन पे कोई कोई कंटेंट लिखा हुआ है तो वो डिजिटल है, तो डिजिटल से हम पहले क्या किए, एनालॉग में लिखे, एनालॉग में ये चेंज होता है, ठीक है। जैसे कि आप ऐसे समझिए, दो कंप्यूटर है, ठीक है, दो कंप्यूटर में यहाँ पे हमको डेटा को यहाँ से भेजना है, ठीक है, ये। तो जब यहाँ पे डेटा लिखा हुआ था वो डिजिटल था, तो डिजिटल से अब हमको क्या करना होगा, एनालॉग में करना होगा, तो तब ये डेटा यहाँ से जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से गया एनालॉग डेटा में। अब एनालॉग डेटा जब यहाँ पर आया तो ये स्क्रीन पे हमको कुछ नहीं दिखेगा, तो हमको वापस से इसको क्या करना होगा, डिजिटल में चेंज करना होगा। तो मॉडेम का काम क्या है, डिजिटल को एनालॉग में करना और एनालॉग को डिजिटल में करना, ये उसका काम है मॉड मॉडेम का, ठीक है। याद हो गया मॉडेम का काम क्या हो गया कि it converts analogue signal into digital and digital signal into analogue, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको देखना है किस किस तरह का कनेक्शन होता है। तो डायल अप होता है, डीएसएल होता है, केबल इंटरनेट होता है, थ्री जी, वाई मैक्स, वाईफाई। अब यहाँ पे ये तीनों जो है ये वायर्ड है, ठीक है। डायल अप, डीएसएल और केबल इंटरनेट ये वायर्ड हो गया, ये तीनों हो गया आपका वायरलेस, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए सबको एक एक करके थोड़ा सा ब्रीफ में सीख लेते हैं क्या होता है।
सबसे पहले तो आपका हो गया डायल अप कनेक्शन। डायल अप क्या होता है कि इसमें इंटरनेट जो आता है वो टेलीफोन नेटवर्क से आता है। जैसे कि आपके घर में जो पहले बीएसएनएल का इंटरनेट नेटवर्क जाता था उस पर आपका इंटरनेट उसी तार के माध्यम से आएगा। आईएसपी क्या होता है, ये भी टेलीफोन लाइन से आता है, लेकिन यहाँ पर मॉडेम कहते हैं इसको, मॉडेम के थ्रू इसमें नेट आता है, ठीक है। डीएसएल क्या होता है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। यहाँ पर क्या होता है, transmitting digital data over wires of local telephone network. ये क्या था, पब्लिक टेलीफोन नेटवर्क, यहाँ पे लोकल टेलीफोन नेटवर्क, यानी लोकल लेवल पर टेलीफोन नेटवर्क बिछाया जाता है जिससे कि हमको इंटरनेट मिलता है। केबल इंटरनेट सर्विस क्या होता है, जो कि ब्रॉडबैंड इंटरनेट मिलता है टेलीविज़न का इंफ्रास्ट्रक्चर पे। जैसे कि आपने देखा होगा कि आपके घर के पास जो भी केबल नेटवर्क वाले हैं वे लोग भी आजकल नेट देते हैं, तो वहाँ पर बेसिकली वे लोग उसी वायर के माध्यम से आपको नेट देते हैं। थ्री जी जानते हैं आप, मोबाइल में सिम कार्ड लगता है, थ्री जी होता है, थर्ड जनरेशन होता है, ये आपका वायरलेस हो गया। वाई मैक्स क्या हो गया, world wide interoperability for microwave access. ये आपका बहुत बड़े कंट्रीज पे, जैसे बड़े बड़े कंट्रीज को कनेक्ट करने के लिए काम आता है विदाउट वायर, ठीक है। वाईफाई क्या हो गया, ये आपको अलग अलग डिवाइसेस में इंटरनेट शेयर करने का ऑप्शन मिलता है विदाउट वायर, वायरलेस, ठीक है। चलिए यहाँ पर अब हम लोग जानते हैं डेटा ट्रांसफ़र हम लोग इंटरनेट में कैसे करते हैं। तो जब हम इंटरनेट में कोई डेटा को भेजते हैं तो वो जो डेटा होता है वो छोटे-छोटे टुकड़े में बट जाता है, ठीक है। जैसे कि आपने लिखा माय नेम इज़ दीपक, तो वो छोटे-छोटे टुकड़ा में बट गया, ठीक है। अब ये जो डेटा होता है यहाँ पर जब जाने लगता है तो हर डेटा में एक क्या होता है, कोडिंग होने लगता है, ठीक है। ये सारा चीज़ आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन सारा चीज़ बैकएंड में काम होता है। एक कोडिंग होता है जो कि एक्सप्लेन करता है कि डेटा कहाँ से आया है और किस सीक्वेंस में है। फिर क्या होता है, सारा पैकेट एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पे गया और वहाँ जाने के बाद सारा पैकेट वापस से अरेंज होता है अपने जगह पर और सारा पैकेट आपको वापस एक सिंगल फाइल दिखता है। तो बात समझ में आया, डेटा पहले ब्रेक होता है, वापस जाता है, वहाँ जाने के बाद वापस से असेंबल हो जाता है। एक बहुत ही फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स में होता है, इसलिए आपको पता भी नहीं चलेगा। नेक्स्ट सेशन में आपको पढ़ना है इंट्रोडक्शन टू इंस्टेंट मैसेजिंग। भाई इंस्टेंट मैसेजिंग क्या होता है, ये इसका मतलब क्या होता है, हमें जब किसी से कम्युनिकेट करना है, बातचीत करना है, तो हम किसी को मैसेज करते हैं, ऑडियो चैट करते हैं, वीडियो कॉल करते हैं, कॉन्फ्रेंस कॉल करते हैं, तो ये होता है इंस्टेंट मैसेजिंग। यहाँ पर बेसिकली दोस्तों कुछ फीचर्स होते हैं, जैसे कि टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं, ऑडियो कॉल कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं, फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मैसेज हिस्ट्री, ये सारी चीज़ों को देख सकते हैं। सबसे अच्छा इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, व्हाट्सएप हो गया, आपका इंस्टाग्राम हो गया, ये सब इंस्टेंट मैसेजिंग में आता है, ठीक है। नेक्स्ट इंस्टेंट मैसेजिंग सर्विस जो होता है वो आपका दो तरह से होता है, एक होता है एप्लीकेशन बेस्ड, दूसरा होता है वेब बेस्ड। एप्लीकेशन यानी कि ऐप डाउनलोड करेंगे, जैसे Google Talk, Yahoo Messenger, Skype, Windows Live, ये हो गया। वेब बेस्ड का मतलब क्या हो गया, इंटरनेट में आप ब्राउजर में जा कर के करेंगे। इसमें भी आपका वेब मैसेंजर, याहू मैसेंजर, ये I M O हो गया, ये सारी चीज़ में आप कर सकते हैं। बात समझ रहे हैं, इसमें आपका ऐप डाउनलोड करना, इसमें आपका इंटरनेट के थ्रू कर सकते हैं।
नेक्स्ट सेशन है chatting with a contact Google Talk. Google Talk में भाई जब बात करना है तो अब आपको इस सेशन में ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, बस एक ही टॉपिक पढ़ना है कि क्या-क्या आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें ध्यान में रखने हैं। तो जब भी आप किसी से चैटिंग करिएगा तो आपका मैसेज बिल्कुल शॉर्ट और टू द पॉइंट होना चाहिए। भाई चैट कर रहे हैं तो राम कहानी लिखने में भी मेहनत लगेगा और उसको पढ़ने में भी मेहनत लगेगा, तो शॉर्ट में लिखिएगा। Always introduce yourself by name if your screen name does not reflect it. आप जब भी किसी को नए मैसेज कर रहे हैं तो अपना नाम बताइए कि मैं कौन बोल रहा हूँ, तभी आपको नेक्स्ट वाला आदमी पता चलेगा कि भाई किसका नंबर है, तो वो आपसे चैट कर सकता है। उसके बाद जिसको मैसेज कर रहे हैं उससे पहले पूछिए कि क्या आपके पास समय है मुझसे बात करने के लिए, तभी आप उससे बात करिए। नेक्स्ट है, आप जब मैसेज किए तो भाई एकदम तुरंत से मतलब इंतजार मत करिए कि जब मैसेज किए तो तुरंत उसका भी रिप्लाई आ जाए। जनरली देखे होंगे कि लड़के मैसेज करते हैं और, और लड़की का रिप्लाई थोड़ा सा लेट से आता है, तो बस उनको टेंशन हो जाता है कि भाई मेरा रिप्लाई क्यों नहीं आ रहा है, तुरंत क्यों नहीं। अरे यार उसको समय दो, उसको टाइम दो, वो मैसेज का रिप्लाई भी करेगी, ठीक है। तो आप वेट करिए कि वो मैसेज का रिप्लाई करेगी और तभी आप यहाँ पे एक अच्छा चैटिंग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेशन पे आते हैं। नेक्स्ट सेशन क्या है आपका, creating and publishing web pages. भाई वेब पेज क्या होता है? वेब पेज जैसे crack my C B S E dot com पर आपको बहुत सारा वेब पेज मिलेगा, जो पेजेस मिलेगा जिस पे कंटेंट लिखा हुआ है, तो उसे कहेंगे वेब पेज, ठीक है। यहाँ वेब पेज बात समझ में आ गया। तो अब वेब पेज में आपको क्या क्या पढ़ना है, वेब पेज क्या होता है दोस्तों? तो वेब पेज क्या होता है, एक ब्लॉग डिस्कशन है जहां पर हम क्या करते हैं, अपने मैसेज को, इवेंट को, न्यूज़ को, अनाउंसमेंट को और भी अलग-अलग जानकारी को पब्लिश करते हैं। कौन-कौन सर्विस हमको वेब पेज लिखने का करता है, ऑप्शन देता है, Blogger dot com, WordPress, Weebly, blog dot com, ठीक है। और भी है, आप चार ऑप्शन याद रखिएगा। Next, creating and publishing web pages हम लोग कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पर एक second, creating and publishing web pages में बेसिकली आपको यही टॉपिक को पढ़ना था कि किस तरह से आप वेब पेजेस को लिखते हैं और पब्लिश करते हैं। तो बेसिकली आपको यहाँ पर क्या करना है कि किसी भी जैसे ब्लॉगर डॉट कॉम पर गए, ठीक है, यहाँ पे ब्लॉगर डॉट कॉम पर गए और वहाँ पर जाने के बाद अपना एक फाइल बनाइएगा, फाइल बनाने के बाद अपना एक वेबसाइट बनाइएगा और उस वेबसाइट पर आप सारे डिटेल्स को लिखते जाइएगा तो आपका वेब पेज पब्लिश होने लगेगा। तो बेसिकली यही छोटा सा टॉपिक है इसमें, ठीक है। ज़्यादा कुछ इस सबसे आता नहीं है, इसलिए आपको डीप में जाने की जरूरत नहीं है। भाई दो तीन नंबर का क्वेश्चन आता है, उसके लिए आप पूरा डीप में जाइएगा तो कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट सेशन में आपको पढ़ना है यूजिंग ऑफलाइन ब्लॉग एडिटर्स। अब भाई ब्लॉग एडिटर्स ऑफलाइन में क्या-क्या आपको अवेलेबल है, तो मान के चलिए आपके पास इंटरनेट का एक्टिव कनेक्शन नहीं है या फिर इंटरनेट कट जाता है या फिर आप कहीं ऐसी जगह पर जहाँ पे इंटरनेट नहीं है, तो ऑफलाइन भी आप ब्लॉग को एडिट कर सकते हैं। लेकिन देखिए इसको अपलोड करने के लिए आपके पास नेट होना चाहिए, ठीक है। क्या-क्या है आपको बेसिकली एग्जाम्पल आप याद रखिएगा, क्वामा है, क्वामना, उसके बाद Windows live writer, blog desk, blog jet, ecto, ये सारे फैसिलिटीज़ आपको मिलते हैं जहाँ पर आप ऑफलाइन ब्लॉग को एडिट कर सकते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, इसका एग्जाम्पल आने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। Next, online transactions. Online transactions क्या होता है? इंटरनेट के थ्रू जो हम पैसे को ट्रांसफ़र करते हैं उसे हम कहते हैं ऑनलाइन ट्रांजेक्शन। सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या हो गया, हम सामान को खरीदने के लिए करते हैं, हम लोग रेलवे टिकट या रेड बस का टिकट हो गया, एरोप्लेन का टिकट हो गया, उसे टिकट करने के लिए करते हैं। पेमेंट करते हैं स्कूल फीस या फिर और भी चीज़ों का पेमेंट करते हैं। तो ये बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप लिख सकते हैं इंटर यहाँ पे पैसों के ट्रांजेक्शन में। पेमेंट टूल्स जो होते हैं वो आपके क्या क्या होते हैं, हम लोग क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, ठीक है। इंटरनेट Security क्या होता है दोस्तों, तो इंटरनेट Security यहाँ पे हो गया। मेन ऑब्जेक्टिव उसका क्या होता है कि इंटरनेट पे कोई फ्रॉड से आपको बचाना है। जैसे कि यहाँ पर आपका ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में कुछ फ्रॉड होते हैं, उस फ्रॉड से आपको बचाना है। और भी बहुत सारे जैसे कि आपको फिशिंग उशिंग होते हैं, लोगों को झूठ झूठ बोल करके फंसाया जाता है, तो ये सारी चीज़ों से बचाने के लिए इंटरनेट Security आता है। क्या क्या होता है उसमें, थ्रेट्स क्या क्या है, आपको डर क्या क्या है। फिशिंग यानी कि गलत अकाउंट बना करके आपको दोस्ती किया जाएगा, फिर आप समझ सकते हैं क्या हो जाएगा। नेक्स्ट आपका ईमेल स्पूफिंग होगा, ईमेल में आपका गलत गलत मैसेज आएगा जो कि आपका यूज़फुल नहीं है, उसमें अलग अलग लिंक्स दिए रहेंगे। चैट स्पूफिंग होता है उसी तरह से। नेक्स्ट आपका है कि इंटरनेट Security में आप क्या क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यूज़ करिए, बैकअप डेटा का रखिए, यूज़र नेम पासवर्ड को प्राइवेट रखिए, किसी को बताइए मत। वेबसाइट से रजिस्टर करने समय आपको बिल्कुल ध्यान रखना है बहुत सारी चीज़ों को कि आप वेबसाइट में कोई पर्सनल डिटेल शेयर कर रहे हैं तो वेबसाइट सिक्योर होना चाहिए। Do not share personal information, secure transaction करिए। उसके बाद use antivirus anti spyware software को करिए। Do not immediately respond to mails from unknown user से तुरंत मत कर दीजिए। कोई लड़की का तुरंत मैसेज आया तो फट से रिप्लाई करने की जरूरत नहीं है, पहले देखिए भाई कि फेक अकाउंट है कि नहीं है, उसको चेक कर लीजिए एक बार, ठीक है। उसके बाद इंस्टॉल फायरवॉल्स कर लीजिए और रेगुलर अपडेट करिए ऑपरेटिंग सिस्टम और सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस को। इतना कर दीजिएगा तो आपका इंटरनेट Security हो गया। इससे एक मार्क्स का आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट यहाँ पे सेशन नाइन में पढ़ना आपको वर्क प्लेस में सेफ्टी। तो भाई जब कहीं पे काम करिएगा तो वहाँ पे सेफ्टी भी होना चाहिए। तो वहाँ पे सेफ्टी का क्या-क्या होना चाहिए, सबसे पहले आग से बचने के लिए वहाँ पे फायर एस्केप प्लान होना चाहिए और मेंटेनेंस सेफ्टी इक्विपमेंट्स होना चाहिए। जैसे कि कुछ भी आपके पास ऑफिस है तो उस ऑफिस में आग से बचने के लिए या कुछ भूकंप आता है तो उससे बचने के लिए आपके पास कुछ सेफ्टी होनी चाहिए। गिरने के लिए और इस तरह से बचने के लिए क्या होना चाहिए कि प्रॉपर वेंटिलेटेड होना चाहिए, लाइट वाइट प्रॉपर होना चाहिए वहाँ पे, ऐसा ना हो कि सीढ़ी चढ़ते समय गिर जाए। फ्लोर आपका क्लीन होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए। ऑयल और ये सब गिरता है तो आप उसे तुरंत साफ़ कर दीजिए, ये सब बस सेफ्टी है ऑफिस के लिए। इलेक्ट्रिक सेफ्टी यूजेस में क्या है, इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट अच्छे क्वालिटी का लीजिए और पानी वानी में भिंगाने से बचिए, ठीक है, कि अगर कुछ ख़राब होता है, ओवरलोड होता है तो उससे बचाइए।
सेशन नंबर टेन में पढ़ना है आपको कि एक्सीडेंट से कैसे बचना है। तो एक्सीडेंट क्या होता है? अनप्लान्ड इवेंट है जो कि अचानक से हो जाता है, जिस पे कोई प्लान नहीं होता है, ठीक है, जिसका रिजल्ट अनप्रेसिडेंटेड होता है, अच्छा नहीं होता है। एक्सीडेंट से बचने के लिए क्या करेंगे? Safety measures must be placed to prevent work place accident, immediately call the medical team for injury, pay attention and to follow the emergency drills. ये सारी चीज़ों को कर लेंगे। इलेवेंथ में आपको पढ़ना है protect health and safety at work. आपको हेल्थ और सेफ्टी आपको वर्क में करना है तो वर्क स्टेशन सबसे पहले क्या होना चाहिए? स्पेस होना चाहिए, वहाँ पे कंफर्टेबली आप बैठ सकते हैं। लाइटिंग का व्यवस्था होना चाहिए। डिस्प्ले का आपका क्या होना चाहिए? डिस्प्ले का जो साइज है वो सब बिल्कुल अच्छा होना चाहिए कि ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट आप बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ये सारी चीज़ें फैसिलिटी होना चाहिए। कीबोर्ड क्या होना चाहिए? कीबोर्ड आपका अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, टिल्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, कीबोर्ड के पोजीशन को चेंज कर सकते हैं। तो ये सारी फैसिलिटी आपको मिलना चाहिए, तब आपका हेल्थ भी अच्छा रहेगा, मतलब आपको प्रॉब्लम नहीं होगा टाइपिंग करने से, तो हाथ वाथ में दर्द नहीं होगा। The work surface should be provide adequate space for the user, user को बैठने बैठने मतलब घूमने फिरने का अच्छा व्यवस्था होना चाहिए। और स्क्रीन कीबोर्ड के बीच में ये सब में जगह अच्छा होना चाहिए कि आप प्रॉपरली वहाँ पे काम कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर वर्क प्लेस इवैक्यूएशन होना चाहिए कि कल, कल को कुछ प्रॉब्लम हुआ, आग वाग जला, भूकंप आया, तो भागने के लिए वहाँ पर प्लान बना रहना चाहिए, एक पॉलिसी बनना चाहिए कि जब ऐसे प्रॉब्लम होगा तो कैसे भागेंगे हम लोग यहाँ से। और इमरजेंसीज में किस जगह पर हम लोग मीटिंग करेंगे, कहाँ पर हम लोग गैदर होंगे, और इवैक्यूएशन ड्रिल्स होते रहना चाहिए बीच बीच में। मान के चलिए कि कभी-कभी ऐसे मॉक ड्रिल्स किया जाए कि कभी कुछ ऐसा हुआ तो हम लोग कैसे करेंगे, तो उसके लिए प्रैक्टिस करना चाहिए। हेल्दी लिविंग में आपको पढ़ना है कि आपको अच्छे खाना खाना चाहिए, फिजिकल एक्टिविटीज़ करिए, स्ट्रेस मैनेजमेंट करिए, हेल्दी माइंड रखिए और साउंड स्लीप, बढ़िया से नींद लीजिए, मस्त वाला सो जाइए एग्जाम देने के बाद। इतना दोस्तों काम कर लीजिएगा तो आपका ये चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा दोस्तों। बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाया, बस आप इसको लाइक जरूर करिएगा और कमेंट में जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। यहाँ पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन वीडियोस आप लोगों को मिलने वाली है। Thank you and have a nice day.